Hello everyone, welcome to Eklavya Snatak and I am Sachin. और आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को BA first year से जो आपका टॉपिक है development from six to fourth century BCE, new religious movements, Buddhism and Jainism, इन दो चीज़ों पे हम फोकस करने वाले हैं और ये दो टॉपिक्स ही हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स रहने वाले हैं। तो जैसा कि हम बात करते हैं Post-Vedic Period, later Vedic period की, तो उसमें बहुत सारे हमारे चेंजेस आते हैं सोसाइटी के अंदर, खासकर रिलीजियस चेंजेस आने लगते हैं। ठीक है, कुछ नए रिलीजन्स आने लगते हैं अब हमारे सामने। तो आज की ये जो वीडियो है इसमें आपको मैं Jainism के बारे में पूरा डेडिकेटेड ये वीडियो रहने वाला है। प्लस आपको मैं इस पूरे टाइम पीरियड की जो इकोनॉमी और जो सोसाइटी थी वो बताऊंगा। इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो आएगी उसके अंदर हम Buddhism का टॉपिक जो है उसको कवर कर लेंगे। ठीक है, तो चलिए फिर हम आगे बढ़ते हैं। आपको बताना चाहूंगा हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स को निराश होने की जरूरत नहीं है, उनके लिए हमने ऑलरेडी पूरा कोर्स बना रखा है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, तो आप डिस्क्रिप्शन को जरूर चेक कर लीजिएगा। हमने हिस्ट्री, ईवीएस, एईसीसी, एमआईएल, हिंदी वगैरह सब पढ़ा रखा है, आप प्लेलिस्ट को चेक कर लेना। तो सिलेबस की अगर हम बात करें, यूनिट 1, 2, 3, 4 मैंने ऑलरेडी कवर कर दी है और unit 5 में आज स्टार्ट करने वाला हूं, जिसमें हम Post-Vedic Period के अंदर स्पेशली जो, अ, मतलब हमारा जो Buddhism और Jainism है इस पे फोकस करेंगे। इसके बाद जो मेरी नेक्स्ट वीडियोस आएंगी उसमें कुछ मैं आपको टेरिटोरियल स्टेट्स के बारे में बताऊंगा जो कि एमरजेंस हो रहा था जिन सिटीज़ का। ठीक है, तो फिर इस तरीके से हम आगे बढ़ेंगे। तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो ज़रूर कर लें, अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझसे आके पूछ सकते हैं, मेरा यूज़र नेम आप सभी के सामने लिखा हुआ है। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। इंट्रोडक्शन की बात करें अगर हम, तो सिक्स्थ सेंचुरी बीसीई का जो टाइम था, बहुत सारे, ए, मतलब दुनिया के अलग-अलग पार्ट्स के अंदर रिलीजियस मूवमेंट्स आ रहे थे। ठीक है, रिलीजियस मूवमेंट्स आ रहे थे। जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि हेराक्लिटस इन एओनियन आइलैंड, ठीक है, जो अगर हम बात करते हैं यहाँ पे कि हेराक्लिटस जो थे, ठीक है, जो एओनियन जो आइलैंड के अंदर, और जो सोक्रेट्स थे जो कि ग्रीक जो है हमारा जो पूरा एरिया पड़ता है, ठीक है, and, uh, Confucius in China and Zoroaster in Persia, ठीक है, एंड ईसा, ईसाई इन बेबीलोन, ठीक है, ये जो यहाँ पे अलग-अलग जो मैंने आपको नाम बताए, इन्होंने अपने नए-नए आइडियाज लोगों के सामने बताए। ठीक है, और ये जो जहां जहां पे ये मतलब आए थे उन जगहों का भी नाम लिखा हुआ है, जैसे कि यूनियन आइलैंड, उसके बाद ग्रीक हो जाएगा हमारा जो पूरा एरिया पड़ता है वहाँ का, ठीक है, चीन या चाइना जो है हमारा, प्रशिया, और उसके बाद जो बेबीलोन का जो एरिया है, यहाँ पे बहुत सारे स्कॉलर्स अब आ रहे थे। These widely separated parts of the world displayed a wave of discontentment with the traditions of kingships, priesthood and ritualistic sacrifices. जो दुनिया भर में जो ये रिचुअल्स चल रहे थे, जो प्रीस्टहुड बहुत ज़्यादा फैला हुआ था, किंगशिप और ये सबको चैलेंज करने के लिए ये लोग आए। People were waking up to find answers to their questions regarding salvation and the ultimate truth. ठीक है, एंड इंडिया के अंदर भी ऐसे ही कुछ रिलीजियस सेक्ट्स के जो है मतलब एमरजेंस होता है जो कि हमें देखने को मिलता है। सो, जिसमें बेसिकली Buddhism and Jainism ये दो मेन टॉपिक्स हैं जो कि आपको पढ़ने हैं। ठीक है, और इस वीडियो में आपको मैं पूरी तरीके से Jainism के बारे में भी बताऊंगा, पर उससे पहले हम देख लेते हैं कि कौन-कौन से वो सेक्ट्स थे जिनका एमरजेंस होता है इंडिया के अंदर। So in India numerous religious sects arose in the mid Gangetic plains as a result of an upheaval of new ideas and the resulting rise of new philosophical tenets. ठीक है, these ideas were so diversified that the philosophical speculations based on them varied from religious speculations to the search for the truth. ये जो लोग थे, चाहे वो महावीर हों, चाहे वो महात्मा बुद्ध हों, इन्होंने ट्रुथ को ढूंढने के लिए बहुत ज्यादा जो है मतलब अपने लगातार जो है ट्राई किया। एंड जो कि उपनिषद के अंदर जिन चीजों पे एम्फसाइज किया जाता था, ये उन चीजों का ट्रुथ जानने के लिए बहुत ज्यादा एक्टिव थे और क्वेश्चन कर रहे थे। ठीक है, रिलीजन के ऊपर, खासकर जो ब्राह्मणिकल जो जितने भी जो मतलब रिचुअल्स थे और ये जो भी चीजें थी उनके ऊपर ये क्वेश्चन मार्क लगा रहे थे। In this period we notice a growing resentment to the ritualistic orthodox ideas. काफी ऑर्थोडॉक्स आइडियाज चले आ रहे थे रिचुअल्स और ये सब जो था ब्राह्मणों के। ठीक है, इन अदर वर्ड्स जो ओल्ड वैदिक रिलीजन है हमारा, वो काफी ज्यादा उसमें अगर आप देखोगे तो ऐसी चीजें हो गई थी कि इसमें कमियां आ चुकी थी। ठीक है, ये बात एकदम सच है, तभी रिलीजियस मूवमेंट्स जो है धीरे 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 बढ़ रहे थे। And the religious sects were based on regional customs and rituals practiced by different people living in Northeast India. Of these sects, Jainism and Buddhism were the most important. जैसा कि मैंने आपको बताया कि सेक्ट्स तो थे, लेकिन उनमें से Buddhism and Jainism most important है, क्योंकि ये मोस्ट और वेल ऑर्गेनाइज्ड थे। ठीक है, एंड काफी ज्यादा लोग अट्रैक्ट हुए इनसे। ऐसा क्या था इनके अंदर वो भी हम देखेंगे। तो ठीक है, आगे हम अपनी वीडियो को बढ़ाते हैं। Causes that led to the rise of Buddhism and Jainism, क्या वो कॉजेज थे? तो पहला तो ये है कि जो वैदिक ब्राह्मणिज्म था वो सिक्स्थ सेंचुरी तक आते आते उसका इन्फ्लुएंस इतना ज्यादा बढ़ चुका था और इतना ज्यादा उसका मतलब spread हो चुका था कि लोगों को रियलाइज होने लग गया था कि ये कोई अच्छी चीज नहीं है। ये जो ब्राह्मणिज्म है या जो इसके अंदर जो भी ये इन्होंने जो नियम कानून जो बना रखे थे वो सोसाइटी को अब समझ में ऐसा मतलब लग रहा था कि वो हमारे लिए अब नहीं है सही। ठीक है, and the emphasis on sacrifices, rituals and the dominance of Brahmanas had vitiated the original doctrines of Vedic Brahmanism. ठीक है, जो ओरिजिनल जो इनके doctrines थे वैदिक ब्राह्मणिज्म, उनसे हटके जो सेक्रीफाइसेस पे ज्यादा ही ध्यान दिया जाने लगा, रिचुअल्स बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो चुके थे, डोमिनेंस बढ़ता जा रहा था ब्राह्मणों का, तो इस तरीके से थोड़े बहुत लोगों को भी परेशानी होने लगी थी। Society was largely guided by Brahmanism which was firmly established by now and priesthood had also become predominant. Priesthood बहुत ज्यादा अब प्रीडोमिनेंट हो चुका था एंड सोसाइटी अब सिर्फ ब्राह्मण जि, मतलब जिस तरीके से चाहते थे उस तरीके से सोसाइटी के रूल्स चल रहे थे and regulations. Discrimination under varna system. Varna system हम सभी जानते हैं, ठीक है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। ये जो वर्णा सिस्टम था इसमें भी बहुत ज्यादा डिस्क्रिमिनेशन था, ठीक है। ये भी एक रीजन बना Buddhism and Jainism के इमरजेंस का। Buddha and Mahavira tried to reform the society. ये दो लोग जो थे ये कोई नया रिलीजन नहीं स्टैब्लिश करना चाहते थे, ये पहले तो चाहते थे कि रिफॉर्म्स आए, ठीक है। अब ये जब अपने रिफॉर्म्स के लिए कोशिश कर रहे हैं कुछ ना कुछ, क्योंकि ये जो प्रैक्टिसेस थी जो, ठीक है, जो ये ब्राह्मणिकल जो प्रैक्टिसेस थी ये लोग उनके अगेंस्ट थे। And they did not approve the costly religious rituals. और जो ये Jainism और Buddhism है इसके अंदर कोई ऐसा रिचुअल नहीं था जो कि काफी कॉस्टली हो। सेक्रीफाइस कोई ऐसा नहीं था जिसमें किसी को मारा जाता हो एनिमल को। जैसे कि ब्राह्मणिकल सिस्टम अगर हम पूरा देखें तो वहां पे बलि, ठीक है, पशुओं की बलि देना, ये सब चल रहा था, कॉमन हो चुका था। लेकिन ये जो दो नए सेक्ट्स आते हैं, ये जहां हम कह सकते हैं रिलीजन आते हैं, इनके अंदर कुछ भी ऐसा नहीं था। The changing features of social and economic life such as the growth of towns, towns का ग्रोथ होता है, एक्सपेंशन होने लगता है आर्टिसन क्लास का, नए नए ऑक्यूपेशन सामने आने लगते हैं, ट्रेड एंड डेवलपमेंट, कॉमर्स, जो कॉमर्स एंड ट्रेड है उसका डेवलपमेंट होता है, काफी चेंजेस आने लगते हैं। और ये जो Jainism और Buddhism वाले लोग हैं ये लिबर्टी पे बहुत ज्यादा फोकस करते हैं, प्योरिटी पे, और ये कहते हैं कि हर किसी को राइट है निर्वाण प्राप्त करने का, यानी कि हर कोई अपने लिए शिक्षा ज्ञान प्राप्त कर सकता है। These new religious ideas emerge out of the prevailing socio-economic and religious conditions of the times. ठीक है, अब सोसाइटी की तरफ मैं आपको लेके चलता हूं, आपको बताता हूं कि क्या चल रहा था सोसाइटी में। So as we all know that Brahmanas, Kshatriyas, Vaishyas, Shudras were the varna system. ठीक है, मतलब इस तरीके से वर्णा सिस्टम का पूरा ये कैटेगराइजेशन है अगर मैं आपको बताऊं, और आप सभी जानते भी हो। सो हर वर्णा के अंदर या जो भी ब्राह्मण है या क्षत्रिय है, वैश्य, शूद्र है, उसका कोई ना कोई फंक्शन होता है। हर कोई अपने लिए अपने काम के लिए जाना जा रहा था। ठीक है, कि अगर आप ब्राह्मणों को देखोगे, पढ़ने पढ़ाने का काम, दान देना, ठीक है, दान लेना भी है इसके अंदर शामिल, और ये सब था। क्षत्रियाज को अगर आप देखोगे तो ये मैं आपको आगे बताता हूँ कि मतलब जो कि टैक्स कलेक्ट वगैरह करते थे कल्टीवेटर से, और इसके अलावा वॉरफेयर में जाना हुआ, ये सब हो जाएगा। समझ में आ रहा है। ब्राह्मण जो थे बेसिकली वो प्रीस्ट थे, टीचर थे, ठीक है, पढ़ाते थे और वो सब था, और इनको बिल्कुल अलग रखा जाता था, टैक्स वगैरह और ये पनिशमेंट से दूर थे। ठीक है, उसके बाद थर्ड कैटेगरी जो हमारी आती है, जो हमारे वैश्यास हैं, वो एग्रीकल्चर, कैटल ब्रीडिंग, ट्रेड, इसमें ज़्यादा लगे हुए थे, और यही वो लोग थे जो मेन टैक्स पेयर्स थे। ठीक है, इन्हीं के दम पे सब हो रहा था भाई, इन्हीं के दिए हुए टैक्स के दम पे। ठीक है, लास्ट में शूद्रास आते हैं जिनका लोवेस्ट बिल्कुल ऑर्डर था, सबसे नीचे थे और इन्होंने सर्व ही किया है सबको, डोमेस्टिक स्लेव्स की तरह काम होता था इनका, एंड एग्रीकल्चरल लेबर्स के रूप में भी ये काम करते थे। वैश्याज एंड शूद्रास ये सेटिस्फाई नहीं थे, ये परेशान हो चुके थे वर्णा सिस्टम से और ये जो डिवीजन था सोसाइटी का इनको नहीं पसंद आ रहा था कुछ भी। अब the reaction came in strongly from the Kshatriya class because Mahavira and Buddha both belong to Kshatriya clan. अब रिएक्शन जो आता है, जो रिलीजियस मूवमेंट्स थी उसमें आपको पता होगा कि जो महावीरा है उनका कितना बड़ा रोल है, बुद्धा का कितना बड़ा रोल है, ये दोनों ही क्षत्रिय क्लैन से आते थे भाई, समझ में आ रहा है आपको तो कैसा हुआ होगा। तो इकोनॉमी के ऊपर अगर मैं आपको बताऊं, so however the real cause of the rise of these new religions lay in the spread of new agrarian economy in north eastern India. North, north eastern India में एक नई इकोनॉमी आ चुकी थी। The primary factor that revolutionized the material life of the people around 700 BCE in eastern UP and Bihar was the beginning of the use of iron. Iron का यूज अब स्टार्ट हो चुका था। Iron implements were made and used for agricultural purposes, which resulted in enhancement of agriculture land. Iron का जब यूज हुआ तो एग्रीकल्चर लैंड जो है वो काफी इनहेंस हुआ, प्रोडक्शन जो था वो भी इनहेंस हुआ। Increased agriculture production led to the growth of trade and commerce, और जब प्रोडक्शन ज्यादा होगा सो ट्रेड एंड कॉमर्स भी बढ़ेगा। And it resulted in the growth of cities, cities का ग्रोथ होता है, पॉपुलेशंस जो मतलब पॉपुलेशन में जो ट्रेडर्स, आर्टिसंस और ये सब जो थे वो लोग अब सिटीज की तरफ जाने लगते हैं, ठीक है। On the basis of the support that they acquired from Vaishyas and Shudras, the Kshatriyas opposed the supremacy of the Brahmanas. शूद्रों की और वैश्यों की दोनों की सपोर्ट थी और क्षत्रियों ने जो है अपोज किया ब्राह्मणों की सुप्रीमेसी को, ठीक है, एंड जो कास्ट सिस्टम था उसको। तो इस तरीके से जो रिचुअल्स थे वो कितने कॉम्प्लेक्स हो चुके थे कि उससे हर कोई परेशान था, सेक्रीफाइस और ये सब बहुत ज्यादा मतलब अब लोग परेशान हो चुके थे। एंड चेंज जो था in caste according to karma and not according to birth, ठीक है, मतलब इस तरीके से कुछ था। And rise of urban centres, अब कुछ अर्बन सेंटर्स का राइज होता है यूपी, मगध, बिहार, ठीक है। जो जैना टेक्स्ट हैं या जो कैनोनिकल टेक्स्ट हैं जिसको हम कहते हैं, जो कि अलग-अलग अर्बन सेंटर्स के बारे में बताते हैं हमें महावीर के टाइम पे, एंड वो लगभग हमें बताते हैं कि 600 टू 300 बीसी के टाइम पे जो बिग सिटीज थी, श्रावस्ती, चंपा, राजगृह, साकेत, कौशाम्बी, बनारस, ठीक है, और जिसको हम बनारस कहते हैं, वाराणसी भी कहते हैं, कुशीनगर, ठीक है, तो इस तरीके से ये कुछ थे। ट्रेड के बारे में अगर मैं आपको बताऊं सो ट्रेड काफी बढ़ रहा था। जो जो द-, जातकास हैं, ठीक है, जो जातक स्टोरीज हैं वो हमें बताती हैं, या जो बुद्धिस्ट बर्थ स्टोरीज हैं वो बताती हैं कि 500 और 1000 carts going from one place to another, 1000 तक भी जो कार्ट्स थे वो एक जगह से दूसरे जगह पर जा रहे थे।
Iron technology by helping to clear jungles facilitated the process of moving from place to place. Iron की टेक्नोलॉजी जब डेवलप हुई तो अब जंगल की सफाई करना आसान काम हो गया, तो इस तरीके से एक जगह से दूसरी जगह भी लोग आराम से जा सकते थे। Trade on an increasing scale led to the birth of money economy. जब ट्रेड बढ़ता गया सो अब यहाँ पे इकोनॉमी के अंदर मनी का यूज होने लगता है, कॉइनेज का यूज होने लगता है। ठीक है, आपको समझ में आ रहा है। इससे पहले तक बार्टर सिस्टम चल रहा था हमारा, अब यहाँ पे मनी आ जाती है। And the earliest coins discovered can not be dated beyond the time of Buddha. These coins were issued by the merchants and bore punch marks. ठीक है, ये जो पंच मार्क कॉइन थे मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था ये फर्स्ट चैप्टर के अंदर ही कि ये हमारे अर्लीस्ट कॉइन थे। The use of coins in this period seems to have become fairly common. Commonly अब यूज होने लगे थे कॉइन्स वगैरह। आर्ट एंड क्राफ्ट्स, ठीक है, diverse arts and crafts developed apart from such service occupations as the, uh, as those of the washerman and dyer, the painter, the barber, the tailor, weaver and the cook. Several manufacturing crafts like reed working, pottery, vehicle making, needle making, gold smithery, metal smithery, carpentry, ivory working, garland making and silk manufacturing. ये इनका मेंशन हमें मिलता है बुद्धिस्ट राइटिंग्स के अंदर। And the existence of so many crafts implies increasing specialization in the field of commodity production. तो कैसे कैसे आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स का डेवलपमेंट हुआ ये हमने देखा। Now the artisans and the craftsmen were often organized into guild. Guild में ये पूरे ऑर्गेनाइज हो चुके थे अब। And later Buddhist work refer to the existence of 18 guilds. 18 guild के बारे में बताया गया है राजगृह के अंदर। दो the names of only 4, जिसमें से पहली है wood workers and smiths, leather workers and painters, इनके बारे में लिखा हुआ है। Each guild inhabited a particular section of the town. ठीक है, ग्रुप में ये लोग अब रहने लगे थे। In the countryside also a new social group was coming up to the forefront by the virtue of its wealth. उसकी वेल्थ के उस पे उसकी जो एक पहचान बनके एक नया सोशल ग्रुप आता है। The greater part of land came to be owned by Grihapati. गृहपति जो था उसके पास बहुत अच्छा खासा लैंड होता था। In the earlier period the word Grihapati literally the lord of house, हमने यही पढ़ा था कि इसका मतलब यही होता है, stood for the host and the principal sacrificer at any considerable sacrifice. गृहपति का यूज वही होता था कोई सेक्रीफाइस के अंदर जो मेन जो होस्ट, होस्ट है या जो मेन बंदा है जो सेक्रीफाइस करवा रहा है वो गृहपति कहलाता था। पर ये जो बुद्धा का टाइम आता है इसका मतलब हो गया कि गृहपति वो होगा जो कि एक लार्ज पैट्रियार्कल हाउस होल्ड का हेड होगा ऑफ एनी कास्ट, जो भी मतलब उसकी वेल्थ की वजह से जिस भी कास्ट को उसको रिस्पेक्ट मिलती है वो गृहपति कहलाएगा। ओके, अब हम चलते हैं अपने मेन टॉपिक के ऊपर जो कि है जैनिज्म। और जैनिज्म की स्टार्टिंग करता हूं मैं आपको कुछ इंट्रोडक्शन बताने के साथ। So the changing The changing scenario of the socio economic order of the sixth century, ये जो सोशियो इकोनॉमिक ऑर्डर में चेंजेस आते हैं इससे ही Jainism का जो है एमरजेंस होता है। एंड ये किस तरीके से ये हेटेरोडॉक्स सेक्ट्स थे जो कि ऑर्थोडॉक्स जो भी चीजें थी उनके अगेंस्ट आए, ठीक है, और ये रिफॉर्म चाहते थे। तो पहले जो है Jain tradition speaks of 24 Tirthankaras, 24 तीर्थंकरों के बारे में बताया जाता है। यहाँ समझ लीजिए 24 टीचर जिन्होंने अपनी टीचिंग्स दी। सो इसमें से ऋषभ, ठीक है, या ऋषभ देव, ठीक है, इनको पहला तीर्थंकर माना जाता है। हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स जो है और हमें मतलब बताते हैं कि जो लास्ट के जो दो तीर्थंकर थे पार्श्वनाथ एंड महावीर, ठीक है, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो मैंने आपको नाम बताए। अब मैं आपको वर्धमान महावीर या महावीर के बारे में बताने वाला हूं, ध्यान से सुनना। And he was considered the last Tirthankara and he was born at Kundagram near Vaishali. His parents were Kshatriyas, Kshatriya clan से आते थे ये। फादर का नाम था सिद्धार्थ जो कि एक नात्रिका क्लैन के जो है हेड थे। मदर की बात करें तो Trishala, sister of Licchavi chief Chetaka, Chetak जो थे चीफ थे लिच्छवी के, और ये उनकी सिस्टर थी, यानी कि महावीर की जो माता थी। चेतकास डॉटर, अभी जो चेतक की डॉटर थी उसने हरियंक किंग बिंबिसारा से शादी की थी। ओके, समझ में आया आपको? तो इनके कनेक्शन थे भाई राजघरानों से भी। He was married to Yashoda and had a daughter Annoja और प्रियदर्शना। इनकी शादी हुई थी और डॉटर भी थी अन्नोजा या प्रियदर्शना भी जिसे कहते हैं। अटेंड कैवल्या एट रिम, जृंभिका ग्राम, ठीक है, जृंभिका ग्राम जो कि हमारे ईस्टर्न इंडिया में पड़ता है। 42 साल की एज में पूरी तरीके से इनको कैवल्य मिल चुका था, यानी कि पूरी नॉलेज इनको आ गई थी। He got title of Jina Arihant, ठीक है, टाइटल मिलता है इनको ये वाला। इनकी डेथ की बात करें तो थोड़ी सी कंट्रोवर्सी है, थोड़ा सा विवाद है इसके ऊपर। कोई कहता है 527 बीसीई, ठीक है, इनकी डेथ हुई, तो कोई कहता है 468। आप दोनों ही लिख देना क्योंकि दोनों ही ऑथेंटिक हैं। कोई कहता है ट्रेडिशन के हिसाब से वो है एंड विकिपीडिया के हिसाब से या मतलब जो नॉर्मली हिस्टोरियंस कहते हैं वो वो है, तो इसलिए मैंने दोनों ही लिख दिए हैं ताकि कोई कंफ्यूज ना हो। पावापुरी जो कि राजगृह के पास है, वहां इनकी डेथ होती है। एंड ही वॉज कॉल्ड जीना और जितेंद्र एंड नीरग्रंथा, महावीरा, ये सारे इनके कुछ निक नेम्स एंड और कुछ नेम्स हैं। In fact the real founder of Jainism was its twenty fourth तीर्थ, मतलब जो 24वें तीर्थंकर थे महावीर, यही थे रियल फाउंडर Jainism के माने जाते हैं। बट डेथ बर्थ को लेके कोई एग्जैक्ट नहीं है, मैंने आपको बता दिया है, जो था वो मैंने आपको बता दिया है, ठीक है।
And most Tirthankaras up to the fifteenth are believed to have born in eastern UP and Bihar. And लगभग जो पंद्रह के बाद जितने भी जो आते हैं वो लगभग यूपी बिहार के साइड ही उनका जन्म होता है। टीचिंग्स की बात करें तो काफी इंपॉर्टेंट है महावीर की जो टीचिंग्स थी। पहला सबसे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है वो है अहिंसा, non violence. According to him every living being should be respected and no one should be harmed और किल्ड। ठीक है, सत्य मींस ट्रूथफुलनेस, हमेशा सच बोलो, सच के पाथ पे चलो। ठीक है, उन्होंने खुद भी इसको अप्लाई किया, दूसरों को भी बताया। थर्ड है अस्ते या अचौर्य, यानी कि नॉन स्टीलिंग, कोई भी किसी की चीज मत चुराओ, कुछ भी मत लो किसी का। ठीक है, चौथा है ब्रह्मचर्य मींस चेस्टिटी, he taught not to indulge in sensual pleasures of the world. ये जो वर्ल्ड के सेंसुअल प्लेजर्स हैं इनसे दूर रहो। अपरिग्रह means non attachment and non possession. ठीक है, it is referred to as complete detachment from people, places और material थिंग्स। जितनी भी चीजें जो हैं ये मोह माया की चीजें, इनसे दूर रहो, लोगों से दूर रहो, घर छोड़ दो, बड़े-बड़े महलों को छोड़ दो और अपना सादा जीवन जियो, यही अपरिग्रह है। ठीक है, उसके बाद according to Jainism man is the creator of his own destiny, ना कि भगवान। खुद की डेस्टिनी के क्रिएटर हम खुद हैं, समझ में आ रहा है आपको। एंड हमें अपनी मोक्ष की प्राप्ति हो सकती है अगर हम प्योरिटी के साथ अपनी लाइफ को जीते हैं, वर्च्यू एंड रिनंसिएशन के साथ जीते हैं, सो हमें मोक्ष मिल सकता है। तीन चीजें हैं, ठीक है, तीन चीजें हैं। एक है राइट बिलीफ, हमारा बिलीफ हमेशा सही हो। राइट नॉलेज, नॉलेज हमेशा हमारी सही होनी चाहिए। राइट एक्शन, हमारे एक्शंस राइट होने चाहिए। एक्शंस का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है जैनिज्म के अंदर, जैसा कर्म करोगे उसी के हिसाब से आपको उसका रिजल्ट मिलेगा। ओके, अब है principal sects of Jainism. Two parts में डिवाइड हो जाता है जैनिज्म हमारा, ब्रॉडली बता रहा हूं मैं आपको। एक है दिगंबर और एक है श्वेतांबर। दिगंबर जो सेक्ट है इसके अंदर जितने भी जो जैन साधुज होते हैं वो कंप्लीट न्यूड रहते हैं, कोई तन पे कपड़ा नहीं होता। एंड जो पार्श्वनाथ थे उन्होंने कभी भी नहीं बोला था ऐसा कि अपने कपड़ों को डिस्कार्ड करो, बट महावीरा जो थे या जो महावीर वर्धमान महावीर थे उन्होंने इस चीज को बोला। श्वेतांबर की बात करें तो नाम से ही क्लियर है, ये व्हाइट क्लोथ्स पहनते हैं। समझ में आ गया आपको? अब आगे चलते हैं, डेवलपमेंट इसका किस तरीके से होता है। So teachings of Mahavira became very popular. Mahavir की टीचिंग्स लोगों के बीच में बहुत पॉपुलर हुई, सोसाइटी को अट्रैक्ट किया।
And one of the important causes for the success, so सबसे इंपॉर्टेंट कॉज था वो ये था कि जो उस टाइम पे जो पॉपुलर डायलेक्ट था प्राकृत, ठीक है, उसका यूज होने लगा था संस्कृत के बजाय। So the simple and homely morals prescribe to the masses, जो नॉर्मली जो बातें होती हैं अपनी जो प्राकृत में हो जाती थी उससे लोगों को भी आसानी हो रही थी समझने में, क्योंकि हर कोई संस्कृत तो समझता नहीं था, तो लोगों को ये चीज अच्छी लगने लगी थी। फिर उसके बाद है its contribution to Indian culture. Indian culture में बहुत ज्यादा इसका कंट्रीब्यूशन है। बेसिकली अगर हम देखें कि लिटरेचर, आर्किटेक्चर, स्कल्पचर, ये काफी ज्यादा रिमार्केबल है। Though the language of its religious text had been Prakrit, ज्यादातर प्राकृत में ही है। It helped in giving a literary shape to the some spoken languages of India and the temples and idols still existing in various cities like Mathura, Gwalior, Junagadh, Chittor, Abu, ठीक है, have been accepted as some of the best specimens of Indian architecture. Indian architecture के one of the best जो है आप कह सकते हो कि स्पेसिमेन माना जाता है जो टेम्पल्स हैं और वो सब जो भी इसके जो आर्किटेक्चर है हमें, ठीक है, जो देखने को मिलते हैं। Sculpture, particularly the temples of Abu, the Jaina Tower at Chittorgarh, the elephant caves of Odisha and the 70 feet high idol of Bahubali in Mysore. ठीक है, तो इस तरीके से कल्चर, आर्किटेक्चर, लिटरेचर, स्कल्पचर, हर जगह Jainism का बहुत ज्यादा यहाँ पे रोल है। अब जैना काउंसिल की अगर मैं आपको बात बताऊं, so towards the close of Chandragupta Maurya's rule a terrible famine broke out in the south Bihar. एक अकाल आ जाता है जो कि 12 साल तक रहता है। Bhadrabahu and his disciples migrated to Shravanabelagola, Karnataka के अंदर है ये, वहां चले जाते हैं। Others Jainas remained in Magadh, ज्यादातर जो और जैनाज थे वो मगध में रहते हैं। With Sthulabhadra as their leader they summoned a council, एक काउंसिल बुलाई जाती है पाटलिपुत्र में around 300 BC, in which Mahavira's teaching were divided into 12 angas. इस काउंसिल में 12 अंगास में डिवाइड किया जाता है महावीर की टीचिंग को। फिर जो सेकंड जैन काउंसिल है ये वल्लभी गुजरात के अंदर हेल्ड की गई 512 सीई के अंदर and was presided over by Devardi, ठीक है, क्षेमशर्मना। इट्स पर्पस, ठीक है, its purpose was to collect the sacred text and write them down systematically. इसका काम यही था सेकंड काउंसिल का कि जो सेक्रेड टेक्स्ट है Jainism के उनको इकट्ठा करो, उनको सिस्टमेटिकली लिखो। However this time the twelfth anga drawn at the first council were lost, ठीक है, and all the remaining angas were written in Ardhamagadhi. Twelfth वाला जो है वो खो गया था, जो कि पहले जैना काउंसिल के अंदर जो है कहीं ना कहीं कंपाइल हुआ था, और उसके बाद की जितने भी जो अंगाज थे वो अर्धमागधी में लिखे जाते हैं। तो ये जैना काउंसिल के बारे में हो गया। यहीं तक था ये आपका पार्ट। नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको Buddhism की तरफ लेके चलूंगा। कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो कैसी लगी। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर कर दीजिए। जय हिंद, जय भारत, बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching the video.